Good morning guys, good morning from Amarkantak. Guys आप यहाँ पे देखें तो बहुत ज़्यादा पानी गिरा हुआ है। आप अगर हमारा पिछले वाला एपिसोड को देखे होंगे तो वीडियो के एंड में मैंने आपको दिखाया था पानी गिरते हुए। तो उसी के बाद में अभी हम जो है नर्मदा माता जी का टेंपल पे आए हैं। तो ये वाला जो बाउंड्री आप देख रहे हो ये है नर्मदा माता जी का टेम्पल का बाउंड्री और इसी के साइड में जो जगहें हैं यहाँ पर आप जो है अपना जूता चप्पल या फिर बैग वगैरह कुछ भी यहाँ पर आप रख सकते हो। और यहाँ पर आप देखें तो वो वाला जो मेन गेट आपको दिख रहा है वही है मेन गेट इस टेंपल के अंदर में जाने के लिए। तो यहाँ पे सुबह सुबह का टाइम है तो ज़्यादातर जो टूरिस्ट है वो अभी के टाइम पे नहीं है और पानी भी गिरा हुआ है तो ज़्यादा लोग जो है नहीं है। तो अभी हम जो है अच्छे से जो टेंपल है उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो अभी हम सीधा चलते हैं टेंपल के अंदर में और मैं आपको दिखाता हूँ। टेंपल के अंदर में नहाने के लिए बहुत सारे घाट जो है बना दिए गए हैं। यहाँ पे आप जो है नहा सकते हो। यहाँ पे इस टेंपल के किसी भी टेंपल के अंदर में जाके फोटोग्राफी या फिर वीडियोग्राफी करना बिल्कुल अलाउड नहीं है, तो इसीलिए मैं जो है बाहर से आप लोगों को दिखा रहा हूँ इस टेंपल का खूबसूरती। बाकी यहाँ पे जितने भी सारे टेंपल हैं सब कुछ जो है वाइट कलर में है, तो काफ़ी खूबसूरत जो है लग रहे हैं। आप अगर Amarkantak आते हो तो नर्मदा माता जी का जो टेम्पल है वहाँ पर आ सकते हो, नहा सकते हो, बहुत ही अच्छा आपको लगेगा आप अगर यहाँ पर आके नहाते हो तो। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे जगहों पे जो है नहाने के लिए सुविधा जो है किया गया है। तो अभी हम इस टेंपल से जो है चलते हैं दूसरे टेंपल के ऊपर में और मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या चीज़ें वहाँ पे देखने को मिलेंगे। गाइस अभी हम आ गए हैं Amarkantak का फेमस जैन टेम्पल और यहाँ पे आप देख सकते हो कितना बड़ा बड़ा जो पत्थर है वो यहाँ पे पड़ा हुआ है। ये व्हाइट कलर का जो पत्थर है ना बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये है जैन टेम्पल का मेन गुंबद और बहुत ज़्यादा बड़ा गुंबद है। और अभी पानी गिरा हुआ है तो कुछ इस तरीके का नज़ारा जो है देखने को मिल रहा है। अभी हम पास में चलते हैं और इस गुंबद का जो नज़ारा है क्लोजअप मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत बड़ा गुंबद है, मैं कैमरे को जो है वाइड एंगल पे शूट कर रहा हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो गुंबद है ये अभी बन के रेडी नहीं हुआ है और ये यहाँ पे आप देख सकते हो।
सो गाइस यही है आदिनाथ जी का जैन टेंपल और इसका यहाँ पे आप देख सकते हो ये है इसका मेन गेट या फिर गुंबद आप कह सकते हो। ये जो है बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और वाइड एंगल से मैं दिखा रहा हूँ, फिर भी जो कैमरे के फ्रेम में नहीं आ रहा है। यहाँ पे मैं अगर इसके जो नीति नियम है उसको बताऊँ, जो स्ट्रक्चर है उसको बताऊँ, तो यहाँ पे इस तरीके का जो पत्थर है इसके ऊपर में ये जो टेंपल है इसको बनाया गया है। यहाँ पे ये जो टेंपल बनाने के लिए कोई भी ऐसे जो लोहे का सलिया होता है या फिर जो सीमेंट वगैरह होता है उस चीज़ का यूज़ नहीं किया गया है। यहाँ पे जो हज़ार साल पुराना जो आधुनिक पद्धति है, जो पहले हज़ार साल पहले जिस तरीके से टेंपल वगैरह को बनाया जाता था उसी तरीके से इस टेंपल को भी बनाया जा रहा है। यहाँ पे जो दाल होता है, उड़द दाल होता है या फिर मूंग की दाल और और भी बहुत सारे मिश्रण के ज़रिए इस टेंपल को बनाया जा रहा है। यानी इस पत्थर के ऊपर में जो भी सीमेंट के जगह पे उसी तरीके का जो चीज़ें हैं उनसे ये जो टेंपल है इसको बनाया जा रहा है। इसके कुछ शॉर्ट्स वगैरह आपको दिखाता हूँ और ये जो टेंपल है इसको डेफिनेटली आप जो है विजिट कर सकते हो। काफ़ी बड़ा ये जो टेंपल है इसको बनाया गया है।
इस गुंबद के ऊपर में भी आपको बहुत सारे देवी देवताओं के जो मूर्तियां हैं वो लगाए हुए देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देखें तो बहुत बड़ा गुंबद है और फ्यूचर में जाके यही हो जा-, होने वाला है इस टेंपल के अंदर में जाने का मेन गेट। और यहाँ पे आप देख सकते हो कितना ज़्यादा बड़ा है और काफ़ी टाइम से ये जो है अंडर कंस्ट्रक्शन में है, अभी जो है बन के रेडी नहीं हुआ है। तो इसके अंदर में जाना तो अलाउड नहीं है, यहाँ पे जो रास्ता है उसको ढक दिया गया है। बाकी आप साइड से या फिर जो, अ, पीछे से है उसे आप देख सकते हो। यहाँ पे चारों तरफ से जो है दरवाजे हैं, यानी इसके अंदर में आप जा सकते हो चारों तरफ से ही। और इसके ऊपर में जाने का शायद से कोई रास्ता तो होगा नहीं, ऐसा मुझे लगता है। बाकी यहाँ पे इसका जो मेन टेम्पल है उसे आप देख सकते हो, ये है आदिनाथ जी का मेन जैन टेम्पल। और इसके अंदर में मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें हैं, बट यहाँ पे सबसे पहले जो मेन अट्रैक्शन जो गुंबद है उसे आप यहाँ पे देख लो।
तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो अभी तक भी ये जो काम है ये कंप्लीट नहीं हुआ है, बन रहा है। पिछले 20 साल से जो है ये काम चल रहा है और अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। तो 2025 तक ये जो काम है ये कंप्लीट हो जाएगा और तब से लेके आज तक ये जो काम है ये चल रहा है और इस तरीके से ये काम जो है चल रहा है।
गाइस ये जो पत्थर आप देख रहे हो ना, इस पत्थर को इधर से उधर करने के लिए क्रेन की ज़रूरत पड़ता है, जो कि आपने यहाँ पे देखा। बहुत ही बड़े-बड़े क्रेन यहाँ पे लगाए गए हैं काम के लिए, जो कि पत्थर को इधर से उधर करते हैं, सही जगह पे जो है रखते हैं। और यहाँ पे आप देखें तो ये जो पत्थर है कहाँ से लाया गया है, कैसे इसको कट किया गया है, उसके बारे में कोई आइडिया यहाँ पे नहीं है। बट जो टेम्पल है बहुत ही खूबसूरत जो है लग रहा है। जब ये रेडी हो जाएगा तो तब वापस से हम फिर से आएंगे, इस टेम्पल को विजिट करेंगे और दिखाएंगे कि ये जो टेम्पल ये कैसा रेडी हुआ है। बाकी इसके अंदर का जो कलाकृति है उसे आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत ही खूबसूरत है। और अलग-अलग डिज़ाइन जो है आपको देखने को मिल जाएंगे। अलग-अलग जो देवी देवताओं की जो मूर्तियाँ हैं वो, अ, इस टेंपल के अंदर में देखने को मिल जाएंगे। तो अभी हम थोड़ा सा इस टेंपल का डिज़ाइन को देखते हैं और फिर मैं आपको दिखाऊंगा टेंपल के अंदर का मेन जो बुद्ध भगवान जी का मूर्ति है उनको। और फिर हम यहाँ से जो है अलग किसी टेम्पल के ऊपर में जाएंगे और वहाँ पर भी मैं आपको दिखाऊँगा।
अभी हम आ गए हैं Amarkantak का और एक धाम जो कि है अमरेश्वर बाबा जी का धाम और उसका मेन गेट यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके अंदर में जाते ही अपने को देखने को मिल जाएगा बड़ा सा टेंपल। और पहली बार जो है मैं आया हूँ तो ये जो टेंपल है मुझे कुछ अलग ही लग रहा है। अभी हम यहाँ पे चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि टेंपल के अंदर में जो है क्या क्या चीज़ें हैं, किस तरीके के कितने सारे भगवान जो है वहाँ पर हैं। ये जो है शिव जी का मेन टेम्पल है और शिव जी का बहुत बड़ा सा यहाँ पे लिंग को जो है रखा गया है। तो यहाँ पे मेन जो टेंपल है वो इस तरीके का है, इसके ऊपर में भी हम जाएंगे, बट मेन जो अट्रैक्शन है इसका जो बड़ा सा जो शिवजी का लिंग है उसको हम यहाँ पे देखते हैं। और ये जो टेंपल है गेट कुछ इस तरीके का है, यहाँ पे आप देख सकते हो श्री अमरेश्वर जी यहाँ पे लिखा है, द्वादश ज्योतिर्लिंग, द्वादश ज्योतिर्लिंग लिखा हुआ है। और इसके अंदर में हम चलते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे बारह जो ज्योतिर्लिंग है उसको यहाँ पे एक साथ में रखा गया है। और यहाँ पे एक साथ में आप जो है बारह जो ज्योतिर्लिंग है उसे एक साथ दर्शन कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो टेंपल के अंदर में ज़्यादा कुछ डिज़ाइन वगैरह जो है रखा नहीं गया है, डिज़ाइन वगैरह कुछ किया नहीं गया है। और मेन जो अट्रैक्शन है यहाँ पे सबसे बड़ा जो ग्रेनाइट पत्थर का ज्योतिर्लिंग है उसको यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके अंदर में जाके आप जो दूध वगैरह है उसको भी चढ़ा सकते हो। और यहाँ पे कुछ इस तरीके का जो नज़ारा है वो देखने को मिलता है। अभी हम टेंपल के ऊपर में चलते हैं और टेंपल के ऊपर में क्या-क्या चीज़ें हैं उसको हम देखते हैं। और यहाँ पे सीढ़ियाँ हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से आप जो है चढ़ सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा। और टेंपल के ऊपर में चढ़ते ही अपने को देखने को मिला यहाँ पे बहुत सारे टेंपल। और यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे में जैसे बारह ज्योतिर्लिंग को रखा गया है ना, बिल्कुल उन्हीं के ऊपर में यहाँ पे जो मूर्तियाँ हैं उसको बना के यहाँ पे बनाया गया है, जो टेम्पल है उसको बनाया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग भगवान जी का जो टेम्पल है यहाँ पे बनाए गए हैं। यहाँ पे जो सारे भगवान जी हैं जो कि हिंदू संस्कृति में देखने को मिल जाते हैं, सारे भगवान जी का यहाँ पे जो टेंपल है वो देखने को आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे नीचे में बारह ज्योतिर्लिंग है, ऊपर में बारह जो अलग-अलग भगवान जी का देवी देवताओं का जो टेंपल है उसको बनाया गया है। तो कुछ अलग आपको देखने को मिल जाएगा अमरेश्वर टेम्पल के ऊपर में। तो यहाँ पे आप एक बार जो है डेफिनेटली विजिट कर सकते हो। ये टेम्पल जो है अभी बन के रेडी नहीं हुआ है।
गाइस अभी हम श्री अमरेश्वर बाबा जी टेम्पल के ऊपर में हैं और यहाँ पे भी आप आ सकते हो। इसके ऊपर में भी आपको 12 जो देवी देवताओं के मूर्ति है और मंदिर है, वहाँ पे भी पूजा वगैरह होता है। यहाँ पे आप नीचे में आप देखे होंगे कि बारह जो ज्योतिर्लिंग है शिव जी का वही है और एक बहुत बड़ा ग्रेनाइट पत्थर से बना हुआ बड़ा सा शिवलिंग है, उसको भी आप विजिट कर सकते हो, देख सकते हो। आप चाहो तो अमरेश्वर टेम्पल जो है एक बार डेफिनेटली विजिट कर सकते हो अगर आप Amarkantak आते हो तो। अभी हम यहाँ से निकलते हैं बिलासपुर के लिए और आज का जो हमारा राइड है बिलासपुर से होते हुए रायपुर तक है। तो फ़िलहाल फ़िलहाल अभी हम यहाँ से निकलते हैं।
आज के इस एपिसोड में बस इतना ही गाइस। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट में हमें पूछ सकते हो। तो मिलते हैं अगले वाले कोई इंटरेस्टिंग सा एपिसोड के ऊपर में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत गाइस।